नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आपको पता होगा कि China aur America mein trade war chal rahi है, व्यापार युद्ध चल रहा है और इस व्यापार युद्ध में China बुरी कदर हार रहा था, लेकिन अचानक से चीन ने एक ऐसी चाल चली जिससे अमेरिका और जापान बुरी तरह घबरा गए। चीन ने plan तीन सौ बावन अपने देश में चलाया है और उसका ये प्लान 2020, 2021 और 2022 के लिए है। तीन सालों में वो अपने इस प्लान को पूरा करके अमेरिका और जापान को trade war में, व्यापार युद्ध में हरा सकता है या अमेरिका जापान की रीढ़ तोड़ सकता है। क्या है ये प्लान, आपको बताते हैं। इससे पहले दोस्तों आप ये ज़रूर समझें कि भारत के लिए China aur America दोनों ही दुश्मन हैं। भले ही भारत सरकार इस समय अमेरिका से कितनी भी नज़दीकी बढ़ाए, लेकिन भारत सरकार ये अच्छे से जानती है कि अमेरिका भारत के लिए किसी प्रकार का कोई फ़ायदेमंद नहीं है। और भारतीय प्रधानमंत्री अमेरिका पे इस बात का दबाव ज़रूर बना रहे हैं कि अमेरिका यदि भारत की बातें नहीं मानता है तो भारत को भी दबाव देना आता है। जैसे अमेरिका प्रेशर देता है भारत के ऊपर, तो इस समय भारत भी अमेरिका के ऊपर प्रेशर दे रहा है। यदि अमेरिका भारत की कुछ बातें नहीं मानता है तो भारत China वाले ग्रुप में शामिल हो जाएगा। इस बात से अमेरिका काफ़ी चिंतित है कि भारत कहीं China की तरफ ना चले जाए, इसलिए अमेरिका नरेंद्र मोदी की बातें मान रहा है। यदि अमेरिका नरेंद्र मोदी की बातें नहीं मानता तो कश्मीर से धारा 370 हटाना इतना आसान नहीं था। अमेरिका पे भारत कहीं ना कहीं प्रेशर डाल रहा है, जिसके कारण भारत में वही हो रहा है जो नरेंद्र मोदी चाह रहे हैं। ऐसा नहीं है दोस्तों कि अमेरिका भारत के ऊपर प्रेशर न डालता हो, अमेरिका भी भारत के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर डालता है। तो भारत के तो दोनों ही दुश्मन हैं, China भी और अमेरिका भी। अमेरिका भारत को अंदर से खोखला कर रहा है और China हमारे पड़ोसी देश जैसे नेपाल, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका को सपोर्ट करके भारत पे प्रेशर बना रहा है। इसलिए अमेरिका और चीन के बीच तनातनी रहेगी तो वो भारत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा और नरेंद्र मोदी उस तनातनी की वजह से फ़ायदा ज़रूर उठाएंगे। तो तीन सौ बावन प्लान तीन सौ बावन China का जो है वो अमेरिकी कंपनियां और जापान की कंपनियों के लिए बहुत भारी नुकसानदायक होने वाला है। चीन ने इस प्लान के तहत जितने भी China में कार्यालय हैं, सरकारी कार्यालय हैं, विश्वविद्यालय हैं, अस्पताल हैं, उन सब में विदेशी सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर का इस्तेमाल करने के लिए बिल्कुल मना कर दिया। और 2022 तक चीन में निर्मित तकनीक लागू कर दी जाएगी, यानी 2022 तक सारे जो हार्डवेयर सॉफ्टवेयर हैं वो ख़त्म कर दिए जाएँगे, जिसका 30 परसेंट दो हज़ार बीस में, 50 परसेंट दो हज़ार इक्कीस में और जो बचता है वो 2022 में पूरी तरह से समाप्त कर दिया जाएगा। इन बातों को सुन के अमेरिकी और जापानीज कंपनियाँ जो कि China में बहुत भारी पैसा कमा रहे थे, उनकी हवा पंचर हो गई है, क्योंकि ये कंपनियाँ China में बहुत भारी भरकम पैसा कमा रही थे। लेकिन जब चीन ने स्वदेशी तकनीक का इस्तेमाल करने की बात कर दी या लागू कर दिया और 2022 तक इसे लागू कर देना है पूरा 100 परसेंट, तो इन सारी कंपनियों का तो दिवाला निकलना लगभग तय है। ये वही कंपनियाँ हैं जो अमेरिका और जापान को हर साल अरबों डॉलर देती हैं। हालाँकि चीन इससे पहले लेनोवो जैसी कंपनी चालू कर चुका है, लेकिन उनमें बहुत सारा सामान जापान और अमेरिका से यूज होता है, यानी ये कंपनियाँ अभी China में सक्सेस नहीं हुई है, जो कि चीन की अपनी कंपनियाँ हैं, China की लोकल कंपनियाँ हैं, वो China में सक्सेस नहीं हुई है। लेकिन चीन ने अब पूरी ताकत लगा दी है कि इन सब कंपनियों को सक्सेस करना है और विदेशी हार्डवेयर सॉफ्टवेयर को ख़त्म कर देना है पूरे China से। और दोस्तों, आप ये जानते होंगे कि China जो कहता है वो कर ही देता है, मतलब करने की क्षमता China में है, चाहे भले ही China भारत का दुश्मन है और हमारा भी दुश्मन है, लेकिन सच बातें तो कहनी ही पड़ेगी। लेकिन दुश्मन भी नहीं कह सकते हैं दोस्तों, डायरेक्ट दुश्मन तो China कहीं नज़र नहीं आता है। अगर समाचार पत्रों की बात छोड़ दें, जो समाचार पत्र बताते हैं China ने घुसपैठ कर दी, उन चीज़ों को यदि छोड़ दिया जाए तो China कहीं पर भी भारत का दुश्मन नज़र नहीं आता है। हमने आपको पिछले भाग में बताया था कि हिंद महासागर में भारत की मीडिया चीन और भारत की लड़ाई दिखाई दे बता रही है कि हिंद महासागर में भारत और China टकरा रहे हैं। अमेरिका उन्होंने वहाँ से गायब कर दिया, अमेरिका को दिखा ही नहीं रहे, जबकि हिंद महासागर में असली लड़ाई चीन के साथ अमेरिका की है, भारत की नहीं। हमने आपको किसी भाग में ज़रूर बताया होगा कि स्टेट ऑफ मलक्का से लेके माडागास्कर तक ये भारत का प्रभाव क्षेत्र है। इस प्रभाव क्षेत्र में या इस क्षेत्र में भारत का या भारत की नेवी बहुत बड़ी मजबूत स्थिति में है और यहाँ China भारत से भिड़के या लड़के अपनी ताकत को कमज़ोर नहीं करना चाहता है या अपनी ताकत को वेस्ट नहीं करना चाहता है, क्योंकि China ने अपनी पूरी ताकत या जमा कर रहा है या बढ़ा रहा है, वो केवल और केवल अमेरिका के लिए बढ़ा रहा है, भारत के लिए नहीं। लेकिन हमारे भारतीय मित्र इस बात को समझते ही नहीं है। हमारे भारतीय मित्र एक ही चीज़ सोचते हैं कि चीन जो अपनी ताकत बढ़ा रहा है वो केवल भारत के लिए बढ़ा रहा है, भारत के लिए नहीं बढ़ा रहा है। भारत से लड़ने के लिए, झगड़ने के लिए चीन के पास इस समय काफ़ी ताकत है, उसे और बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों, अब देखते हैं चीन का प्लान तीन सौ बावन सक्सेस होता है या नहीं होता है, ये आने वाले एक दो साल के भीतर पता पड़ जाएगा। अगर यह सफल हुआ तो ये पक्का है कि जापान और अमेरिका की रीढ़ की या रीढ़ तोड़ देगा चीन। हालाँकि यह सत्य है, यह सच है बिल्कुल कि चीन आर्थिक महाशक्ति तो बन सकता है, अमेरिका से बड़ा भी बन सकता है। जहाँ तक सैन्य पावर की बात है तो चीन शायद अभी 50 साल तक अमेरिका के बराबर सैन्य पावर नहीं बन सकता है। उसका एकमात्र कारण है कि चीन जो भी चीज़ बनाता है उसकी तकनीक खरीदता है और हथियारों की जो तकनीक होती है वो कस्टम होती है, वो बाजार में उपलब्ध नहीं होती है। इसलिए चीन आज भी अपने हथियारों के पार्ट्स के लिए 40 परसेंट रूस पे डिपेंड है। और सही से आप गहराई से देखेंगे तो आपको एक चीज़ लगेगी, जो रूस यानी सोवियत संघ और अमेरिका ने जो प्रयोग 1970 और 80 के दशक में किए, वो प्रयोग चीन और भारत आज की डेट पे कर रहे हैं। तो हम मान सकते हैं कि चीन और भारत सैन्य ताकत में अमेरिका से या रूस से बहुत पीछे हैं। रही अमेरिका की बात, तो अमेरिका से रूस बहुत पीछे है और रूस से बहुत पीछे चीन है। तो सही से देखें तो चीन सैन्य महाशक्ति तो नहीं बन सकता है। धन अब नेपाल और पाकिस्तान के लोग कहेंगे कि चीन तो सैन्य महाशक्ति बन गया है, लेकिन नेपाल और पाकिस्तान के ये लोग ये नहीं जानते हैं कि चीन केवल नेपाल और पाकिस्तान के लिए सैन्य ताकत है, बड़ी सैन्य ताकत या सुपर पावर है। दुनिया के लिए चीन सुपर पावर नहीं है। सुपर पावर के लिस्ट में केवल एक ही देश है, वो है अमेरिका। रूस भी सुपर पावर देशों की श्रेणी में नहीं आता है, क्योंकि रूस और चीन केवल अपने देशों की सीमा से लड़ सकते हैं, लेकिन अमेरिका ऐसा देश है जो दुनिया के किसी भी कोने से युद्ध लड़ सकता है। उसको ज़रूरी नहीं है कि वो अमेरिका में बैठ के युद्ध लड़े, वो दुनिया के किसी भी कोने से युद्ध लड़ सकता है, इसीलिए उसको विश्व महाशक्ति कहा जाता है।